बुद्ध तेरे कितने नाम बुद्ध के पूरी दुनिया में हजारों नाम है मगा सबसे जो प्रमुक नाम है वो बुद्ध है बुद्ध जो नाम है एक उपाधी है जो कोई व्यक्ति सम्यक्सम बोधी को प्राप्त कर लेता है सिद्ध कर लेता है, वो व्यक्ति बुद्ध हो जाता है, यानि सम्यक्सम बोधी, सम्यक्सम ग्यान जिसको प्राप्त होता है, पाली में इसको बोधी बोलते हैं, बोधी को जो सिद्ध कर लेता है, सिद्ध का मतलब सफल कर लेता है, प्राप्त कर लेता है, तो बोधी और सिद दोनों सब्द मिलके बुद्ध बनते हैं ये एक उपादी है कोई भी मुनस्य दुनिया में इसको प्राप्ट कर सकता है मगर इसके अलावा जो बुद्ध के गुण हैं वो हजारों हैं और उन हजारों गुणों में बुद्ध के नाम नहित हैं यहां हम बारी-बारी से बहुत सारे नाम आपको बताएंगे बुद्ध तेरे कितने नाम स्रीज में जो आज नाम लेंगे वो लेंगे चुकि उनका जो रेस थी उनका जो कुल था वो साक्य कुल था इसलिए उनके दो नाम वहां से पड़े एक पड़ा साकिय मुनी और एक पड़ा साकिय सिही ये सुद्ध पाली में नाम है साकिय का मतलब है जो उस वंस के रहने वाले जिसको साकिय वंस बोलते हैं बाद में जब संसकारित भासा आई और संसकारित भासा में सै की जगे शै आया तो इसको उन्होंने चेंज किया और चेंज करने के बाद में ये साक्ये से शाक्ये बन गया शाक्ये और सी से ये सिन्हे बन गया बोला सिंग जाता है मगर लिखा सिन्हे जाता है इसलिए साक्ये सी से शाक्ये सिन्हे या शाक्ये सिंग और साक्य मुनी से शाक्य मुनी और इनको मुनिन्द भी बोलते है मुनी का मतलब होता है मनन करने वाला यानि जो मनन करता है जो साधना करता है जो ध्यान करता है जो विपसना करता है जो अपने मन को बार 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 देखता है यानि मनन करने वाद का मतलब है मन को बार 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 देखना और उसे कंट्रोल करना उसको मुनी बोलते हैं जो विपसना मेडिटेशन शादना करता है तो यहां जो साकिय मुनी है यानि उन्होंने अपने मन को पूरी तरह से कंट्रोल किया उसका मनन किया, इसलिए वो साक्य मुनी है और सबसे ज़्यादा किया, इसलिए इद बोरा जाता है मुनिद, मुनिद इद का मतलब है उस एक काम को करने वाले में सबसे अच्छा काम करने वाला कहीं अगर बाद में इंद सब्दा आ जाए तो इद्ध का मतलब है जो विक्ति उस काम को कर रहा है वो सारे कामों में सबसे उपर करने वाला विक्ति इद्ध हो गया यानि मुनिंद्ध बाद में संस्काइद भासा में इसमें आदा रह जोड़कर इसको इंद्ध किया गया इद्ध को इंद्ध किया गया तो मुनिंद्र कहीं होता है, कहीं मुनिद्ध होता है पाली में ये रह नहीं होता आदा इसलिए ये इंद्र नहीं है, इद्ध है ये जो साक्य लोग हैं जैसे साक जो बोलते हैं साक सबजी यानि साक से शाक सबजी बना हुआ है तो साकिये लोग सारे साक सबजी उभाया करते थे उसी को खाया करते थे जो साक पन होता है उसको शाक पन भी बोलते हैं यानि कि सबजी का पत्ता एक जो सबसे इंपोरेंट बात है वो यह है कि जहां वो लोग रहते थे वैसे तो उसका नाम कपिल वस्तू बताया जाता है जहां भगनमान बुद्धे, ततागत बुद्धे, भंगी बुद्धे मगर इनका छेतर बहुत बड़ा था जो साकिये जहां रहते थे जो साकिये छेतर था अब छेतर तो बोला नहीं जाता था पाली में खित बोला जाता था तो साक की एक खित नाम की एक जगे थी जिसमें बाद में साक और खित बना साक और खित को दोनों को जोड़ करके साक खित हुआ साक खित, खित पहले छितर नहीं था ये ध्यान लखें, छे वर्ड ही नहीं था तो साक खित हो गया यानि जहाँ साक लोग रहते हैं वो खेतर वो जमीन और साक खेती बाद में साकेत बोला जाने लगा क्योंकि इसको आसानी से बोलने में ये साकेत हुआ साकेत वो सिटी है जो आज की डेट में लखनौ में जो उत्तर प्रदिस के अंदर फैजाबाद में आती है यानि जो फैजावाद के नाम से जानी जाती है वही साक खेतर है वो जितने भी साक के लोग हैं उन सब की वो जमीन हैं उन सब का मूल निवाज उन सब का खेत उन सब का धम उन सब के बुद्ध वो वही उस खेतर के फले पुले हैं और बड़े हुए हुए नाम ही अपने आप में सब कुछ बता देता है धन्यवाद कर दिए कर दो हुए हुए धन्यवाद